हालो दोस्तों नमश्कार स्वागत है आपका मेरे चैनल में जहां पर हम बात करते हैं फॉरेक्स ट्रीडिंग हम लोग आटोमेशन के तुरू कैसे कर सकते हैं बिना किसी एक्सपीरियस के दोस्तों आटोमेशन बिसिकली आटोमेशन हम लोग कहते हैं जहां पर हम किसी फॉरेक system का use करते हैं या indicators का use करते हैं automated या semi-automated या फिर expert advisors का use करते हैं जिनको हम robots भी कहते हैं robots इसलिए क्योंकि वो एक algorithm के उपर based है और वो खुद ही buy और sell का trade ले सकते हैं और ये काम करते हैं जो inbuilt indicators होते हैं और जो भी theoretical और fundamental technical analysis जो भी हमने उसके अंदर डाली होती हैं उसके रिसाब से वो काम करते हैं तो दोस्तों आज का भी video EFT PA के बारे में है तो इससे पहले कि मैं शुरू करूं सबसे पहले आपको दीपावली की हार्तिक शुब कामना है ये वीक पूरा festival से भरावगा था और आज भी Friday है तो गोगर्धन पूजा की आपको हार्तिक शुब कामना है और ये जो वीडियो है EFT PA जैसा कि मैंने पहले बताया है मैं इसको मार्च से और मैंने बहुत सारे अलग-अलग accounts में यूज किया है अलग-अलग currency pairs में और इवन गोल्ड में भी काफी अच्छा काम करता है तो मैंने नीचे कुछ लिंक्स दिये हुए हैं सारे लिंक मेरे लिए possible नहीं थे लेकिन मैंने कुछ लिंक्स दिये हैं और आपको और वीडियो देखने हैं तो आप मेरे चैनल पर जाके उसमें आप EFT डालेंगे तो आपको जो भी वीडियो मैंने EFT के नाम से अप्लोड किये वह आपको दिर पहले यह trade को थोड़ा pause कर देता है कोशिश करता है कि जाधा तर trade उससे पहले close हो जाए और अगर कुछ trade बज भी जाती है तो additional trade उस टाइम open नहीं करता है जब तक कि जब news release होती है उसके कुछ time बाद आदे घंटे एक घंटे जब भी fluctuation या फिर marketing shape ले लेता है marketing direction ले ले ल आप description में देख सकते हैं और मैंने एक google link का भी मैंने आपको एक नीचे दिया हुआ है आप उसमें जाके इसकी जो reports जो मैंने post किये वो देख सकते हैं कुछ reports मेरी pending है वो मैं post कर दूँगा तो आप उनको देख सकते हैं हम अभी फिलहाल यहां से चलते हैं 13th of September आज 5 November है और चले स्टाट करते हैं यहां से दोस्तु मैंने एक हä Essential dollars जरूर सर्थ किया पर मैं सजिश्ट करता हूं मैं Mexican एक्छिळी 1200 से 1500 prefer करता हूं ख करता हम जरूर कीया है मैंने सोचा है कि अब जरूरत पढ़ेगी तो मैं तो मैं दूरण deposit कर दूँगा ख क्योंकि मेरे से स्कोप था लेकिन अब ज़रूरत नहीं है फिलाल इसने manage हो गया है क्योंकि ऐसा नहीं है कि उसमें क्या करता है मार्केट की fluctuation या ट्रेडिंग के लिए में गुज़रूत पड़ेगी लेकिन अगर आप account balance अपने थोड़ा हाई रखते हैं आपको पता नहीं आप सो रहे हैं और कभी एक्तम से high volatile नहीं हो जाई तो margin कभी-कभी minus में चला जाता है माइनस में जा सकता है गया नहीं अभी तक लेकिन जा सकता है इसलिए मैं थोड़ा सा additional ही deposit करके रखता हूं पंद्रहसोर डॉलर मैं नॉर्मली suggest करता हूं एक हजार डॉलर minimum क्योंकि देखिए आपका account balance अगर मजबूत रहेगा तभी वह उतनारी क्योंकि देखिए फॉरेक्स मार्केट को ना यह ट्राइव करता है ना को human being करता है यह फॉरेक्स मार्केट जो होता है वह अपने आप मूव होता है उसमें बहुत सारी देखो क्यों क्योंकि कौन सी country में क्या चाब रहा है उसका कौन सी country पर क्या impact पड़ेगा यह सब पता करना बड़ा मुश्किल है इसलिए आप अपने account balance मजबूत रखें अगर कभी कोई spike भी आ जाती है तो भी चीज़े manage हो जाती है और यह मैं जो आपको minimum minimum account balance याफ यह सब चीज़े रखें कुछ लोग मेरे पास 40-50% 30-40% उस पर आते हैं और उनको कोई experience नहीं होता तो देखिए वो expectation आपकी जायज नहीं है क्योंकि आपको कोई भी experience नहीं है कुछ भी आपको knowledge नहीं है फिर भी आप इतना expect कर रहे हैं ठीक है तो अपनी expectation reasonable रखें क्योंकि कोई भी और investment तो जिसमें आपको EA के थुरू आपको कुछ और कुछ करना नहीं है सब कुछ इसी को करना है अपनी expectation अपनी limited रखें ताकि आपके ओपर भी लोड़ना पड़े और EA के ओपर भी लोड़ना पड़े आपका account balance मजबूत रहेगा तो आप forex में लंबे time तब टिक सकते हैं बशरति आप सही strategy का use करें expectation minimum रखेंगे और दूसरा बहुत important बाद risk और money management हर जगे important है भली आप manual trading करें चाहे आप EA के थुरू trading करें तो दोस्तों हमने 1012 इसमें शायद एक डॉलर का मुझे रिबेट मिल गया होगा मेरे ट्रेड के हसाब से तो एक हजार 1212 या फिर आप एक हजार 13 मान सकते हैं तो हमने 733 डॉलर्स का profit हुआ है almost हमें कितने कि 13 सप्टेंबर से अभी तक शायद 6-7 हफते के असपास 7 weeks हो गया है और मैं आपको running trade भी दिखा देता हूं अभी यह कुछ running trades है ठीक है अभी जब अभी मैंने दो मिनट पहले मैंने इसकी रिपोर्ट निकाल लिया तब running trade माइनस 15 कुछ था रिपोर्ट मैंने इसलिए थोड़ा सा पहले निकाल लिया तक कि इसको क्योंकि थोड़ा सा ओपन करने में भी थो टाइम लग जया था अब डेट देख सकते हैं पांच नवंबर है और 1212 से हमने स्टार्ट किया था देकि सेम चीज़ है जो आपने अभी account history में देका बस यह यह देखे दिवाली के पटा के बार जूट रहे है अभी भी रात के एक बच रहे हैं देखे यह फ्लोटिंग है मैंने बस अभी जस्ट अभी कुछ देर पहले ही पांच मिट पहले ही निकाला है और मैं इसको screen actually मैंने rectangular select किया हुआ है तो देखे आप इसमें देख सकते हैं क्या profit रहा क्या drawdown रहा सब कुछ आपके सामने है इसमें कुछ में चुपाने वाली कोई बात नहीं है और running trades भी देख सकते हैं इसमें buy और sell की trades हैं दो दो sell की हैं बाकी buy की trades हैं जो भी है आपके सामने आप देख सकते हैं और अगर आपके कोई queries है तो please मेरे को email के तुरू या फिर टेलिग्राम के तुरू मेरे साब contact कर सकते हैं description में मैंने दिया हुए कि आप मुझे contact कैसे कर सकते हैं आप मेरे को सिर्फ यह दू अवर्दन पूजा की बहुत सारी शुद्काम ना है तेंक यू बारे मुच टेक केर स्टेए सेख बाइ